Welcome to you all at my YouTube channel Study Time with S.K. Hello, this is Sonali Kumari और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दिसंबर 2021 टर्म एंड एग्जामिनेशन की टेंटेटिव datesheet के बारे में। एक बार फिर से आपकी datesheet को यहाँ पर रिवाइज किया गया है टेंथ ऑफ दिसंबर 2021 को, और यहाँ पर ये भी बात लिख दी गई है कि जो एग्जैक्ट datesheet होगी वो आने वाले दिनों में अनाउंस्ड की जाएगी, लेकिन अभी के लिए जो आपकी datesheet है उसे रिवाइज्ड कर दिया गया है। बीते 17 नवंबर को भी आपकी datesheet को रिवाइज़ किया गया था, उसी तरीके से आज भी रिवाइज़ किया गया है। हालांकि इसके अंदर कुछ नए बदलाव जरूर कर दिए गए हैं, वो क्या चेंजेस हैं उसे देखेंगे हम इस वीडियो में। तो ये रिवाइज टेंटेटिव datesheet है आपकी, आप यहाँ पर डेट देख सकते हैं, इसकी डेट है टेंथ ऑफ दिसंबर 2021 और ऊपर की तरफ कोई हालांकि नया बदलाव नहीं किया गया है। और एक चीज़ मैं आपको ज़रूर बता दूं कि 15 दिसंबर 2021 आपकी without late fees examination form भरने की आखिरी डेट है, तो इस चीज़ को भी आप ध्यान रखिएगा। साथ ही पॉइंट नंबर 3 इंपॉर्टेंट है। पिछले वीडियो में भी जब मैंने टेंटेटिव datesheet कवर किया था वहाँ पर भी मैंने आपको बत-, बोला था कि पॉइंट नंबर 3 आपको ध्यान में रखना है। यहाँ पर बताया गया है कि कौन से वो प्रोग्राम्स हैं और किन कोर्सेज़ के लिए आपके एग्जामिनेशंस एमसीक्यू पैटर्न पे रहने वाले हैं इस बार। तो ये वो प्रोग्राम्स हैं और साथ ही ये हैं वो कोर्सेज़ जिनके लिए एग्जामिनेशन एमसीक्यू पैटर्न पे होगा, तो आपको ध्यान रखना होगा। हालांकि ये वही कोर्सेज़ हैं जिनके पिछले साइकिल एग्जामिनेशंस में भी एग्ज़ाम एमसीक्यू पैटर्न में ही कंडक्ट कराए गए थे। साथ ही यहाँ पर डेट और सेशन को क्लास को लेकर के यहाँ पर कंडीशंस बता रखी हैं, इसका भी आप ध्यान रखिएगा। हालांकि ये सारी चीज़ें मैंने पिछले वीडियो में आपको कवर करा दिया था। यहाँ पर आप देख सकते हो एग्जामिनेशन जो स्टार्ट हो रहा है उसकी डेट में कोई नया बदलाव नहीं किया गया है, लेकिन जो एग्जामिनेशन ख़त्म हो रहा है उसकी डेट में ज़रूर यहाँ पर बदलाव कर दिया गया है। यहाँ पर जो एग्जामिनेशन स्टार्ट होने वाला है आपका वो है 20 जनवरी 2022 और इसके बाद कुछ कोर्सेज़ के एग्जामिनेशन की डेट में भी चेंज किया गया है। तो अब आपको देखना होगा कि आपके कौन से कोर्सेज़ के लिए नई डेट क्या रहने वाली है आपके एग्ज़ाम की, क्योंकि जो भी न्यू datesheet रहता है उसी के अकॉर्डिंग Ignou के अंदर एग्जामिनेशंस कंडक्ट कराए जाते हैं। तो अभी के लिए ये न्यू है, तो इसके अकॉर्डिंग ही आपको अपने शेड्यूल को बनाना होगा, अपने एग्जामिनेशन को देखना होगा कि किस कोर्स पर आपके कौन से एग्जामिनेशन को यहाँ पर कंडक्ट कराया जा रहा है। और अगर आपको ऐसा कोई कोर्स मिलता है कि आपके एग्जामिनेशन की पहले डेट कुछ और थी और अब डेट कुछ और है, तो वो ज़रूर हमें कमेंट करके आप बताएं, ताकि जितने भी आपके फ्रेंड्स हैं उन्हें भी इन्फॉर्मेशन आपके कमेंट सेक्शन में ही मिल जाए। यहाँ पर आप देख सकते हो जो न्यू डेट ऐड किया गया है वो है ट्वेंटी थर्ड ऑफ फरवरी का, और यहाँ पर ये कुछ कोर्सेज हैं जिनके एग्जामिनेशन ट्वेंटी थर्ड ऑफ फरवरी को कंडक्ट कराया जाएगा। तो इस तरीके से, अ, जो एग्जामिनेशन की डेट है उसके अंदर भी बदलाव आने वाला है, जो इससे पहले कि यहाँ पर आप देख सकते हो डेट्स इन एग्ज़ाम की, इन कोर्सेज़ की, इसके अंदर चेंज ज़रूर आया होगा। तो इस चीज़ को आपको ध्यान रखना होगा अब कि न्यू जो डेट्स हैं उनके अकॉर्डिंग ही आपके अब एग्जामिनेशंस होंगे, तो आपको इसे ध्यान रखना है और इसके अकॉर्डिंग ही अपनी प्रिपरेशन करनी है। साथ ही यहाँ पर ग्रुप्स बताए गए हैं, बस एक यहाँ पर डेट नया ऐड किया गया है और साथ ही कुछ एग्जामिनेशंस की डेट भी चेंज कर दी गई है। एक डेट मेरे को, एक कोर्स का मेरे को याद है कि सी एच ए सिक्स का यहाँ पर ज़रूर एग्जामिनेशन की डेट को चेंज कर दिया गया है, जो कि अब न्यू डेट होगी वो होगी twenty third of February twenty twenty two. तो यही थी आज की वीडियो। ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। तब तक के लिए स्टे ट्यून। जय हिंद, जय भारत।